हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का N C E R T physics class twelfth में। आज का हमारा क्वेश्चन है, केवल धारिता वाले एसी परिपथ के लिए व्यंजक व्युत्पन्न कीजिए। तो हम एसी परिपथ बनाएंगे लेकिन केवल संधारित्र के लिए जिसकी कुछ धारिता होगी, तो उसे हम बोलते हैं धारिता वाला एसी परिपथ। तो चलिए चित्र बना लेते हैं। तो सबसे पहले आपको ये चित्र बनाना है जिसमें आप देख सकते हैं कि ये संधारित्र है और ये दोनों संधारित्र की दोनों प्लेटें हैं और दोनों प्लेटों का संबंध हमने प्रत्यावर्ती वोल्टेज से किया है। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसमें हमेशा जो धारा की दिशा है ये ऊपर से नीचे की ओर आएगी और ऐसे ही आपको एग्ज़ाम में बना के आना है। तो ये चित्र तो आप बना लेंगे, लेकिन अब आपको चित्र की जो भाषा है उसको लिखना है। तो चित्र की भाषा बिल्कुल ही सरल है, आपको चित्र देख के ही लिख लेना है। जैसे कि आप यहाँ पे लिखेंगे चित्रानुसार संधारित्र सी या सी धारिता वाले संधारित्र की प्लेटों का संबंध, चित्रानुसार संधारित्र की प्लेटों का संबंध प्रत्यावर्ती वोल्टेज से किया गया है। तो किसी क्षण स्मॉल टी पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज का समीकरण क्या होता है, V बराबर V zero sine omega T. ये तो जो लाइन है ये हर परिपथ में जब हम व्यंजक करेंगे तो सभी परिपथों में ये वाली लाइन चलेगी। तो देखिए आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, जो चित्र की भाषा है वो बहुत ही सिंपल होती है, जो चित्र में जुड़ा हुआ है उसी के बारे में लिखिए। जैसे यहाँ पे क्या जुड़ा है, सी धारिता वाला संधारित्र, तो आपको क्या लिखना है, चित्रानुसार सी धारिता वाले संधारित्र की प्लेटों का, ये पहली प्लेट है और ये दूसरी प्लेट है, तो प्लेटों का संबंध प्रत्यावर्ती वोल्टेज से किया गया है। तो है ना सिंपल, चित्रानुसार सी धारिता वाले संधारित्र की प्लेटों का संबंध प्रत्यावर्ती वोल्टेज से किया गया है। तो ये हम यहाँ पे नीचे लिख लेते हैं। तो आपको इस तरीके की भाषा लिख देनी है। देखिए इसमें क्या लिखा है, चित्रानुसार सी धारिता वाले संधारित्र की प्लेटों का संबंध प्रत्यावर्ती वोल्टेज से किया गया है। तो देखिए उसी तरीके से लिखा है ना। अब जैसे ही हम संबंध करते हैं तो इसमें प्रवाहित धारा आई है, अगर आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं, और प्रवाहित धारा आई के बारे में नहीं लिखना है तो कोई बात नहीं है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर लिखना है, वो क्या है, किसी क्षण स्मॉल टी पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज का समीकरण। और हमेशा इस वोल्टेज का समीकरण, चूँकि हर परिपथ में ये तो जुड़ा ही होगा, तो इसका वोल्टेज का जो समीकरण है V बराबर V zero sine omega T, उसको तो हम हमेशा लिखेंगे। तो वो लाइन और लिख लेते हैं यहाँ पे।
किसी क्षण t पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज का समीकरण। और वोल्टेज का जो समीकरण है, किसी क्षण स्मॉल टी पर प्रत्यावर्ती वोल्टेज का जो समीकरण है वो होता है V बराबर V zero sine omega T, ये समीकरण होता है। तो इसको हम समीकरण एक बना देंगे। अब हमें साथ में धारा भी निकालनी है। प्रत्यावर्ती धारा के लिए हमें सूत्र निकालना है कि क्या होगा, तो देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले तो हमने V बराबर V zero sine omega T लिख दिया है, लेकिन संधारित्र के लिए धारा कैसे निकालनी है इसको हम थोड़ा रफ में समझ लेते हैं। देखिए, हमें निकालनी है क्या धारा, और धारा का सूत्र होता है डी क्यू बटे डी टी, यानी कि आवेश प्रवाह की दर ही धारा कहलाती है। तो अगर हमें धारा निकालनी है तो हमें Q पता होना चाहिए, लेकिन संधारित्र के केस में जो Q है वो प्लेटों पर जो आवेश है वो कितना होगा, तो Q बराबर होगा CV। ये हमने धारिता वाले चैप्टर में पढ़ा था, जहाँ से धारिता का जो सूत्र आता है वो होता है Q बटे V। ये धारिता का सूत्र है, अगर आपको याद हो, ये धारिता का सूत्र होता था। तो इस सूत्र में अगर हमें Q का मान निकालना है तो हम C का V में गुणा कर देंगे तो Q बराबर आ जाएगा CV। तो अब यहाँ पे हमें Q का मान CV पता है, तो हम यहाँ पे रख के I का मान निकाल सकते हैं। इस व्यंजक में यही करना है। हमें क्या ज्ञात करना है बताइए? धारा ज्ञात करनी है, और धारा का फॉर्मूला क्या होता है? डी क्यू बटे डी टी। डी क्यू बटे डी टी में हमें Q क्या हो पता है? Q बराबर होता है सी वी। अब Q बराबर सी वी में V का मान बस हम रख देंगे, और V का मान कितना होता है? V zero sine omega T. ये हमने अभी अभी लिखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे V बराबर V zero sine omega T होता है। तो यहाँ पे जहाँ V लिखा है इसकी जगह पर V zero sine omega T लिख देंगे तो ये Q का मान मिल जाएगा, और Q का मान जैसे ही मिलेगा आप यहाँ पे रख दोगे तो आपको I का मान मिल जाएगा। तो जब केवल संधारित्र जुड़ा है, जब केवल क्या जुड़ा है, संधारित्र जुड़ा है, तो आपको ये मेथड अपनानी है कि I बराबर डी क्यू बटे डी टी, जहाँ से Q का मान सी भी। तो सबसे पहले अगर हमें प्रत्यावर्ती धारा निकालनी है तो सबसे पहले हमें Q निकालना होगा। तो इसलिए जब हमने ये वोल्टेज का समीकरण लिखा, लिखा है यहाँ पे, इसके बाद हम Q निकालेंगे। तो Q के लिए हम भाषा क्या लिखेंगे कि संधारित्र की प्लेटों पर आवेश, तो यहाँ पे भाषा हमारी बनेगी संधारित्र की प्लेटों पर आवेश, और आवेश को किससे दर्शाते हैं, Q से, और Q का फॉर्मूला क्या होता है, C और V। इस Q को आगे बढ़ाएंगे तो Q बराबर होगा C और V का मान कितना है, V zero sine omega T। तो इस V की जगह पर रख देंगे कोष्टक में V zero, या डायरेक्ट भी लिख सकते हैं साइन ओमेगा टी। तो ये हमने बताने के लिए कि ये V का मान कोष्टक में रखा, इसलिए। अब ये कहाँ से आया V का मान, तो समीकरण एक से। तो आप बगल में जाके ये भी लिख सकते हैं समीकरण एक से, ये इस तरीके से, ठीक है। अब आगे देखिए, हम इसका गुणा कर देते हैं, कोष्टक हटा देते हैं, तो C बराबर Q बराबर आएगा C V zero sine omega T. ये Q का मान आ गया। तो इसलिए अब हम धारा निकाल सकते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे इसलिए प्रवाहित धारा, संधारित्र में जो धारा प्रवाहित होगी उसके लिए हम लिखेंगे प्रवाहित धारा। तो प्रवाहित धारा के लिए होता है I बराबर डी क्यू बटे डी टी, ये फॉर्मूला हम लगाएंगे डी क्यू बटे डी टी, ठीक है। तो अब आगे बढ़ा देते हैं, I बराबर डी बटे डी टी ज्यों का त्यों, ये देखिए डी बटे डी टी ज्यों का त्यों, लेकिन ये क्यू लिखा है और क्यू की जगह पर हम लिख सकते हैं C V zero omega T. तो ये क्यू की जगह पर C V zero omega T हम यहाँ पे लिख देते हैं, तो C V zero sine omega T, ये हमने इस तरीके से लिखा और ब्रैकेट लगा दिया। अब इसका अवकलन होगा, क्योंकि d बटे डी टी अवकलन का रूप है, तो I बराबर C और वी जीरो, C क्या है, धारिता, तो धारिता तो नहीं बदलेगी, और वी जीरो भी विभव का शिखर मान है तो ये भी नहीं बदलेगा। तो C और वी जीरो को हम कांस्टेंट मान के यानी नियत मान के इन्हें बाहर कर देंगे। तो C और वी जीरो ये कांस्टेंट हैं, तो ये बाहर आ गए। तो अंदर क्या बचा, d बटे डी टी और साइन ओमेगा टी। ये प्रत्यावर्ती धारा में ये ओमेगा टी जो है ये कोणीय वेग थीटा है, जो कि ये बताता है कि कुंडली कितने वेग से घूम रही है। तो ये तो बदलती रहती है, इसलिए हम इसको अंदर रखेंगे। अब I बराबर सी वी जीरो ज्यों का त्यों, और d बटे d t sine omega t, तो ये अवकलन होगा तो साइन ओमेगा टी का होता है, देखिए इसे अगर साइन एक्स मान के चलें तो साइन एक्स का होता है कॉस एक्स। इसको थोड़ा रफ में समझते हैं। अवकलन में एक सूत्र होता है d बटे डी एक्स साइन एक्स बराबर कॉस एक्स, ठीक है। अगर इसकी जगह पर d बटे d x sine two x लिखा हो तो इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स। इसको पूरे को दोनों पदों को एक्स मान लीजिए तो साइन एक्स का क्या होगा कॉस एक्स, तो ये एक्स आ गया। लेकिन अवकलन होने के बाद ये टू एक्स का एक्स के सापेक्ष फिर से अवकलन होगा तो ये टू बाहर आ जाएगा, यानी एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा केवल टू। तो यहाँ पे एक साथ में अकेला वो संख्या है जो वो बच जाती है। तो इसलिए ये जो अवकलन टोटल होके आएगा, टू को आगे कर दिया तो टू कॉस टू एक्स हो सकता है, ये इस तरीके से। बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे टी के सापेक्ष है, ये एक्स के सापेक्ष अवकलन है और यहाँ पे ये टी के सापेक्ष है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साइन ओमेगा और टी, इसे दो समझिए, इसे एक्स समझिए क्योंकि टी के सापेक्ष है। तो d बटे d t sine omega t का पहले तो होगा कॉस ओमेगा टी, तो यहाँ पे हम लिखेंगे कॉस ओमेगा टी, लेकिन ओमेगा टी का टी के सापेक्ष अलग से होगा तो टी और टी कैंसिल हो जाएगा तो केवल बचेगा ओमेगा, तो यहाँ पे ओमेगा एक अलग से आ जाएगा। तो d बटे d t sine omega t का पहले क्या होगा कॉस ओमेगा टी, लेकिन टी के सापेक्ष अलग से ओमेगा टी का होगा तो टी और टी कैंसिल तो ओमेगा बचेगा, ठीक है। तो साइन ओमेगा टी का कॉस ओमेगा टी और ओमेगा टी का फिर से होगा तो ओमेगा बाहर आ गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आई बराबर ये ओमेगा यहाँ पे लिख लेते हैं आगे, तो बनेगा C V zero omega cos omega t, इस तरीके से। अब ये जो वैल्यू है सी वी जीरो ओमेगा, इसको हम आई जीरो मान लेते हैं। तो ये जो सी वी जीरो ओमेगा है, इतने पद को हमने क्या माना आई जीरो, इसे धारा का शिखर मान कहते हैं, और बचेगा क्या कॉस ओमेगा टी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं जो हमने किया है यहाँ पे वो हम यहाँ पे लिखेंगे, जहाँ सी वी जीरो ओमेगा बराबर आई जीरो, और इसे क्या कहते हैं धारा का शिखर मान, धारा का शिखर मान।
तो इस तरीके से हमने लिख लिया। तो I बराबर I zero cos omega t हमें प्राप्त हुआ। लेकिन हमारा जो वोल्टेज का समीकरण है, जो हमने समीकरण एक बनाया है, वो क्या है? V बराबर V zero sine omega t. ये हमारा वोल्टेज का समीकरण है, जो समीकरण हमने एक बनाया है, ऊपर है। तो ये देखिए, तो ये है साइन के फॉर्म में और ये हमारा जो धारा का समीकरण आया है ये कॉस के फॉर्म में है। तो तुलना नहीं की जा सकती। अगर दोनों साइन में हो तो पता चले कि कौन ज़्यादा है कौन कम है। तो इस कॉस को हम साइन बना सकते हैं। कॉस को साइन बनाने के लिए हमने फॉर्मूले पढ़े हैं कि कॉस थीटा बराबर साइन नाइन्टी माइनस थीटा। आपने टेंथ में पढ़े होंगे sine ninety minus theta cos theta. एक और फॉर्मूला होता है जो शायद आपने नहीं पढ़ा होगा, लेकिन होता है साइन नाइन्टी प्लस थीटा भी कॉस थीटा होता है। तो ये वाला फॉर्मूला भी कॉस थीटा बनाता है। तो यहाँ पे मैंने ये प्लस वाला क्यों बनाया है बताया है आपको, इसको समझ लीजिए। विभव का फॉर्मूला साइन में है, धारा का फॉर्मूला कॉस में है। तो धारा के जो फॉर्मूले है, फॉर्मूला है उसको हम साइन में बदलना चाहते हैं। तो धारा के फॉर्मूले को साइन में बदलने के लिए ये कॉस थीटा लिखा है, तो हम इसे साइन नाइन्टी माइनस थीटा यानी कि sine ninety minus omega t लिख सकते हैं, क्योंकि थीटा का मान ओमेगा टी है। तो हम इसको लिख सकते हैं sine ninety minus omega t, या फिर लिख सकते हैं sine ninety plus omega t. लेकिन इनमें से सही कौन सा रहेगा, तो मैं आपको बता दूं कि ओमेगा टी यानी कुंडली के घूमने की जो दर है वो हमेशा आपको पॉजिटिव रखनी है। कुंडली के घूमने की जो डायरेक्शन है वो हमेशा कैसी रखनी है, पॉजिटिव। तो ध्यान रहे कि ओमेगा टी आपका हमेशा प्लस में रहे। तो अगर ये हम ऊपर वाला फॉर्मूला यूज कर रहे हैं तो इसमें ओमेगा टी माइनस में है, जो कि यहाँ पे नहीं लेना है। तो ओमेगा, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा साइन नाइन्टी प्लस ओमेगा। तो देखिए हमने तुलना करने के लिए कॉस को साइन में बनाया, तो ये समीकरण आगे बढ़ेगा, आई का आई रखा बराबर आई जीरो ज्यों का त्यों, और कॉस की जगह पर हमने लिखा साइन, लेकिन इसकी कीमत चुकानी पड़ी नाइन्टी प्लस ओमेगा टी। ठीक है, तो कॉस की जगह पर साइन लिखने के लिए हमें नाइन्टी प्लस ओमेगा टी लिखना पड़ा, तो ये हो गया। अब इसमें देखिए प्लस में ओमेगा टी है तो कोई टेंशन नहीं है। अब इसमें क्या करेंगे, कॉस के साथ में ओमेगा टी लिखा है तो हम चाहते हैं कि साइन के साथ में भी ओमेगा टी हो। अभी साइन के साथ में नब्बे लिखा है तो इसको आगे लिख देंगे, इसको पीछे लिख देंगे। तो अगले स्टेप में हम आई बराबर आई जीरो साइन और ओमेगा टी प्लस नाइन्टी लिख देते हैं। ये देखिए, ये लिख दिया हमने। अब हम इसको समीकरण दो बना सकते हैं। अब हम समीकरण एक व दो की तुलना करेंगे। हमारा समीकरण एक क्या था? तो समीकरण एक ऊपर बना हुआ है जो कि मैंने यहाँ पे लिख लिया। देखिए हमारा समीकरण एक है V बराबर V zero sine omega T और समीकरण दो है I बराबर I zero sine omega T plus ninety. तो इन दोनों में क्या फ़र्क है? इन दोनों में फ़र्क ये है कि साइन ओमेगा टी है विभव, लेकिन धारा क्या है? साइन ओमेगा टी के साथ में प्लस नाइन्टी है। तो धारा नब्बे अंश के कलांतर के साथ प्लस में है और प्लस को बोलते हैं अग्रगामी। अगर माइनस होता तो बोलते पश्चगामी, लेकिन प्लस है तो क्या बोलेंगे? अग्रगामी। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती विभवांतर से नब्बे अंश कलांतर अग्रगामी है, क्योंकि धारा अग्रगामी है इसलिए धारा से ही स्टार्ट करेंगे। और हम यहाँ पे भाषा लिखेंगे, समीकरण एक व दो से स्पष्ट है कि समीकरण एक व दो से स्पष्ट है कि प्रत्यावर्ती धारा, यहाँ पे हम लिख लेते हैं प्रत्यावर्ती धारा प्रत्यावर्ती विभवांतर से नब्बे अंश कलांतर, प्रत्यावर्ती विभवांतर से नब्बे अंश कलांतर अग्रगामी है। तो यहाँ पे लिख दिया अग्रगामी है इस तरीके से। अब इसका मतलब समझ लेते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर हम विभवांतर और धारा के बीच में ग्राफ खींचें, किस किस के बीच में? विभवांतर और धारा के बीच में। देखिए सबसे पहले यहाँ पे ग्राफ के माध्यम से हम इस चीज़ को समझ सकते हैं। देखिए ग्राफ बनेगा विभव और धारा के मध्य में। अब यहाँ पे ज़्यादा कौन है बताइए, विभव ज़्यादा है कि धारा ज़्यादा है? तो आंसर है धारा ज़्यादा है, नब्बे अंश कलांतर अग्रगामी है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे विभव बनाया, देखिए विभव की लाइन हमने इस तरीके से बनाई, तो नब्बे अंश कहाँ जाता है चांदे में? ऐसे जाता है ऊपर की ओर, ये नब्बे अंश का कोण बनेगा। तो यहाँ पे हम नब्बे अंश का कोण बना देंगे, ये देखिए। और नब्बे अंश का कोण जैसे ही हम बनाएंगे तो यहाँ पे रहेगा क्या? विभव। विभव के साथ में ये जो चीज़ है धारा, ये नब्बे अंश के साथ आगे की ओर चलेगी, तो ये इस तरीके से ग्राफ बनेगा।
लेकिन हम चूँकि सभी परिपथों को जब एक साथ जोड़ेंगे तो हम एक इसका ऑप्शनल ग्राफ बनाएंगे और वो ग्राफ काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। ये केवल विभव और धारा के बीच में रिलेशन बताता है कि विभव और धारा 90 अंश कलांतर अग्रगामी हैं। अगर इसी ग्राफ को हम ऐसा कर दें, यानी कि धारा को एक्स अक्ष पर लेके आएँ और विभव को वाई अक्ष पर लेकर जाएं। देखिए कैसे, जैसे मान के चलते हैं कि ये जो है ये विभव है, ये वाली लाइन ये विभव है, इसको थोड़ा ध्यान से समझना, और ये है धारा, ठीक है। तो ये जो है ये धारा है। अब हम धारा को एक्स अक्ष पर लेकर आना चाहते हैं, एक्स अक्ष पर लेकर आना चाहते हैं, तो धारा को देखिए ये हम ले गए एक्स अक्ष पे, तो विभव जो है वो कहाँ पहुँच गया, नीचे। आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूँ, विभव कहाँ पहुँच गया, नीचे। वापस लाना चाहें, ये देखिए ये धारा वापस आएगी, विभव वापस आ जाएगा। तो ये जो विभव है ये किसका विभव है, ये संधारित्र का विभव है, इसलिए हम इसे VC से भी दर्शा सकते हैं। और ये धारा है, तो धारा को हम क्या करेंगे, सभी चीज़ों के लिए एक्स अक्ष में लेकर आएंगे। तो अब ये नया ग्राफ ऐसे बनेगा कि धारा आ जाएगी एक्स अक्ष में, तो हम धारा को एक्स अक्ष में लेकर आएंगे तो विभव कहाँ चला जाएगा, ये नीचे की ओर जाएगा, ऊपर नहीं जा रहा है विभव, कहाँ जा रहा है, नीचे। संधारित्र का जो विभव है VC, ये कहाँ जाता है, नीचे की ओर, तो ये 90 अंश के साथ नीचे की ओर चला जाएगा, तो ये धारा आ जाएगी। अब ऐसा क्यों हमने किया है, क्योंकि हमें पता है कि आई और VR जो हमने ओमीय प्रतिरोध किया है, यदि आपको ध्यान हो तो धारा और विभव दोनों समान कला में थे, तो आई और VR दोनों समान कला में हैं। तो चाहे हम आई लिख दें यहाँ पे या हम VR लिख दें, तो हम VR और VC की तुलना कर सकते हैं कि VR अगर ओमिय परिपथ की बात करें तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि जो ओमिय परिपथ का विभवांतर है और धारिता का विभवांतर एक दूसरे के साथ 90 अंश कलांतर पश्चगामी होते हैं। पश्चगामी होते हैं कौन, लेकिन विभवांतर किसका, ओमिय का, और किसका विभवांतर, संधारित्र का। लेकिन अगर हम संधारित्र का विभवांतर और उसकी धारा की तुलना करें तो यहाँ पे ये 90 अंश कलांतर अग्रगामी होगा, क्योंकि हम केवल यहाँ विभव और धारा की बात कर रहे हैं और यहाँ पे हम ओमिय परिपथ के विभव और संधारित्र के विभव की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे दोनों में विभव की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे विभव और धारा की बात कर रहे हैं, ठीक है। यदि नहीं भी समझ में आया तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आगे समझा दूंगा। ये थोड़ा सा यहाँ पे डेमो था। अब हम एक और ग्राफ बनाएंगे जो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है, तो वो भी हम यहाँ पे देख लेते हैं। वो 90 अंश कलांतर बताने के लिए है कि कैसे चलती है। तो अभी तो हमने समझा है केवल कि ये विभव और धारा 90 अंश कलांतर, धारा जो है 90 अंश कलांतर अग्रगामी है, लेकिन चित्र में भी बताना पड़ता है कि कैसे अग्रगामी है। तो हम यहाँ पे ग्राफ खींच लेते हैं एक।
इस तरीके का। और इस ग्राफ में हम सबसे पहले एक तरंग बनाते हैं, विभव की तरंग, ठीक है। ये विभव की हमने तरंग बना ली इस तरीके से। विभव यहाँ जीरो से स्टार्ट हुआ और नब्बे अंश के कोण के साथ जब ये पाई बाई टू है, या टाइम भी बता सकते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, या फिर कोण भी बता सकते हैं, ये थ्री पाई बाई टू और ये फोर पाई। तो ये विभव यहाँ पे है और यहाँ पे विभव शिखर मान पे पहुँच जाता है अपने वी जीरो पर, और ये भी विपरीत डायरेक्शन में शिखर मान पे पहुँचेगा वी जीरो, और ये यहाँ पे विपरीत डायरेक्शन में शिखर मान पे पहुँचेगा वी जीरो। तो ये विभव है, लेकिन विभव धारा से, धारा जो है विभव के साथ में नब्बे अंश कलांतर अग्रगामी है। इसका मतलब है कि नब्बे कहाँ माना जाएगा, इसमें नब्बे अंश यहाँ होगा, क्योंकि जब विभव यहाँ पे है तो वो कोण कितना होता है, नाइन्टी डिग्री, तो ये है यहाँ पे, लेकिन विभव पहुँचता है जीरो से नब्बे, लेकिन धारा शुरुआत से ही नब्बे अंश कलांतर रहती है, तो यहाँ से स्टार्ट होती है धारा, और इसका जो बनता है वो इस तरीके से बनेगा, ठीक है। तो ये धारा का शिखर मान हो जाएगा आई जीरो। तो धारा जो है विभव के साथ इस तरीके से चलती है। तो जब विभव जीरो रहता है तब धारा अधिकतम होती है, और जब धारा विभव अधिकतम हो जाता है तो धारा वहाँ पे जीरो हो जाती है। ये थोड़ा सा समझने वाली बात है। तो ये हो जाएगा धारा का शिखर मान। ये थोड़ा ध्यान रखिए कि कैसे बन रहा है, बाकी चीज़ें तो सिंपल है। तो अब आप स्क्रीनशॉट लेकर इसे नोट कर सकते हैं और अच्छे से एक बार प्रैक्टिस करेंगे तो निश्चित ही आप पे बनने लगेगा। पर इसके बाद ये दोनों ग्राफ बनाना है और ये दूसरा ग्राफ वाला चित्र भी आपको बना के आना है। तो इस तरीके से केवल धारिता के लिए एसी परिपथ की प्रत्यावर्ती धारा का व्यंजक व्युत्पन्न होता है। Thank you.